दोस्तों विल्कम प्रभास की आने वाली फिल्म इस फिल्म की रिलीजट के बारे में बात करेंगे तो दोस्तों इस फिल्म की रिलीजट के बारे में बात करेंगे पहले बात कर लेते हैं कि इस फिल्म में प्रभास का रोल क्या होने वाला है तो इस फिल्म के डिरेक्टर यान भी पुलिस के गेट अप में नजर नहीं आये हैं, एक बार अपने मन में सूचिए कि प्रभास कैसे नजर आएंगे एक पुलिस वाले के रोल में, मुझे तो सूचकर ही गुजबंस आ रहा है यार, उपर से डारेक्टर संदीब रेडिवांगा है, वो प्रभास को मामूले प भी तक नहीं देखी होगी, हाल ही में एनिमल फिल्म के प्रमोशन के दवरान संदीब ने कहा है कि वह एनिमल फिल्म के रिलिस होने के जस्ट बाद, इस्पृट फिल्म के स्टोरी लिखने में फिल्स से लग जाएंगी, और इस्पृट फिल्म की सूटिंग सितंबर दोजा 24 से स्टार्ट हो जाएगी यह कनफर्म है कि 24 सितंबर से स्टार्ट हो ही जाएगी ऐसा सोर्सेश की कहना नहीं है बलगी कुद संदीप रेड़ डिवांगा का कहना है फिल्म की सूटिंग तेल्गू और हिंदी लेंग्वेज में एक साथ होगी वैसे संदीप अपनी स्टोरी राइटिंग और सूटिंग में काफी समय देते हैं जैसे कि एसे स्राजा मौली उनकी एक फिल्म बनने में 3-4 साल लग जाते हैं तो वैसी संदीप भी करते हैं हलाग कि संदीप 3-4 साल नहीं लगाते लेकिन 2-2 साल जरूर लगा देते हैं लेकिन कोई बात नहीं क्योंकि इ आप सब को इस प्रिड् फिलफ के रिलीज डर ब्ता देते हूं डायक्टर अधिप रीड़ वांगा को प्लानिंग हूइ कि वह को 2025 के क्रिसमस पर या तो फीर 2026 के संकरान्ति पर यानि कि जन्वरी के मन्त पर तो ऐसा प्लानिंग है is generation movie इस फीलम कर डारेक्टर की इस बी मिलते किसी और उडियो में तब तक के लिए बाई बाई एंटेक के यार